याद आपको अब आई, कॉलेज आपको अब दिखा, स्कूल अब अब दिख रहे हैं, क्यों लास्ट में क्यों?
आप खाली भगवा कपड़े पहनने से हिंदू नहीं बनोगे। मेरे से बड़े हिंदू आप नहीं हो सकते। नहीं, मैं सब मैं आपसे बड़ा हिंदू हूँ। मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ, आप इस हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बना के दिखाइए, हम आपके साथ खड़े हैं। इस देश में राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, भाजपा ने नहीं बनाया, इसका ध्यान रखिएगा आप बात को।
नॉलेज पूरी रखें। एक तो ये फेसबुक और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जो हमारे नेता पढ़ाई कर लेते हैं ना, इससे बड़ी दिक्कत पैदा हो गई।
सर, क्या हमें रोजगार के लिए सिर्फ इलेक्शन का सहारा लेना पड़ेगा? जब इलेक्शन होंगे तभी सरकारी भर्तियां आएंगी।
फ्री बिजली, फ्री पानी, पांच हजार रुपए। अगर हरिद्वार में दस हजार रुपए की नौकरी मिलेगी, सौ रुपए लीटर तेल है, क्या दस हजार रुपए में पूरा हो जाएगा? ये ये दर्द दिख रहा है। आप ही की सरकार में चूड़ियां भी भेजी गई थी, मोटरसाइकिल को रिक्शे के ऊपर भी रखा गया था, रसोई गैस को भी, सिलेंडर को भी कंधे में लेके घूमे थे।
आज इतना आप बदलाव देख रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का योगदान है।
कहीं ना कहीं मार्केटिंग की कमी लग रही है मुझे फिर कि लोग हैं, लोगों तक योजना आपकी पहुंच नहीं पा रही।
और
पूरे भारतवर्ष की जितनी विधानसभाएं हैं वहां से आप नरेंद्र मोदी जी को चुनाव लड़ाइए। भाई क्षेत्रीय विधायक नाम की भी कोई चिड़िया होती है या नहीं होती है?
तो डीजल, पेट्रोल, ये महंगाई, बेरोजगारी, इन पे क्यों नहीं बात होती?
ऋषिकेश विधानसभा में मैं सोच रहा हूँ कि विकास जो भाजपा लोगों को दिखाती है वो खो कहाँ गया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, वो मिल क्यों नहीं रहा।
गंगा जी पे किया, वहाँ किया, यहाँ किया, महिलाओं के लिए क्या किया गया है?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ HARISH ASWAL. आज हम आ पहुंचे हैं ऋषिकेश विधानसभा में। ऋषिकेश विधानसभा गंगा किनारे, और हमारे साथ आज बीजेपी से हैं संजीव चौहान जी। संजीव चौहान जी का बहुत बहुत स्वागत। कांग्रेस से हैं राजपाल खरोला जी, उनका बहुत बहुत स्वागत। आम आदमी पार्टी से डॉक्टर राजेश नेगी जी, उनका बहुत बहुत स्वागत। और अभी हमारे बीच में अभी पहुंचने वाले हैं यू के डी से मोहन असवाल जी, उनकी सीट अभी हमारी खाली है, तो लगता है थोड़ा सा वो विलंब चल रहे हैं हर चीज़ में। चलिए, बहुत बहुत स्वागत सभी का। आप सभी से सवाल जवाब सीधा डायरेक्ट होंगे, जनता आपसे सीधा सवाल करेगी आपके कार्यकाल को लेकर, आपने क्या क्या काम किए, दो महीने रह गए हैं और आपने जो वादे किए थे पूरे हुए कि नहीं हुए, अपने कार्यकाल के बारे में पहले बताइए। सभी पार्टियों से थोड़ा थोड़ा लेंगे जी, बताएं।
जो अभी बहुत बड़ी मात्रा में जो भारतीय जनता पार्टी ने वादे करे थे, लगभग नब्बे परसेंट से ज़्यादा वो वादे पूरे हो चुके हैं। वर्तमान में जिस स्थान पे आप लोग हैं और यहाँ पे गंगा जी आपको देख रही है, इतनी निर्मल गंगा, और यहाँ पे जो एस टी पी प्लांट का काम है, घाट निर्माण का काम है, ये भारतीय जनता पार्टी द्वारा किया गया है। ये मरीन ड्राइव का काम है, जो कल्पना नहीं करी जा सकती थी, वो काम भारतीय जनता पार्टी ने करे हैं। हाईवे के काम हो गए, रोडों के काम हो गए, सीवर लाइन के काम हो गए, हर घर में जल, हर घर नल की जो योजना थी, अभी वर्तमान में जो आपने देखा होगा कली की जो बात है, शंकराचार्य जी की जो मूर्ति की स्थापना करनी थी, उसका काम हो गया। केदार निर्माण की जो बात आई थी कि वर्षों तक जो केदार निर्माण नहीं हो पाएगा, वहाँ पे मंदिर का निर्माण नहीं हो पाएगा, वो आज ऐसा भव्य हो गया है जो किसी ने कल्पना नहीं करी थी। अपने जितने चारों धाम हैं उनके सौंदर्यीकरण का काम हो गया, यहाँ पे भारतमाला का जो काम चल रहा है वो सीमाओं पे रोडों का निर्माण हो गया, कर्णप्रयाग रेलवे लाइन का काम हो गया। तो ये कल्पना जो सत्तर सालों में लोगों ने सोचा नहीं था कि ये काम होगा, उन कामों को गति दी जा रही है और बड़ी मात्रा में वो काम हो भी चुके हैं।
चलिए, आपने काम काफ़ी सारे गिना दिए, पर पूरे प्रदेश में ले गए, विधानसभा से पूरे प्रदेश में। हाँ जी, आप बताएं कांग्रेस से कितने कितने सत्य हैं इन बातों पे?
देखिए, संजीव भाई मेरे छोटे भाई हैं और आज वो भारतवर्ष की और Uttarakhand की बात कर रहे हैं, जबकि मैं समझता हूँ आपने मेरे मुंह की बात पहले ही कह दी कि बात ऋषिकेश विधानसभा की हो रही थी और ऋषिकेश विधानसभा में अगर आप पिछले पंद्रह सालों का कार्यकाल भारतीय जनता पार्टी का देखेंगे वो बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक है। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि अगर आप मुझे कहें कि सौ में से कितने अंक देंगे तो मैं शून्य अंक दूंगा, क्योंकि ऋषिकेश विधानसभा देहरादून राजधानी से मात्र चालीस किलोमीटर की दूरी पर है और सबसे ज़्यादा अगर अंधकार या विकास कहीं पर नहीं हुआ है तो वो ऋषिकेश विधानसभा है। एक प्राइमरी स्कूल तक सरकार का यहाँ नहीं बन पाया पिछले पंद्रह सालों में, जबकि भारतीय जनता पार्टी का ही विधायक है लगातार तीन बार से। मैं कह रहा हूँ primary school, high school, inter college, degree college, polytechnic college, engineering college, कोई भी एक ऐसी इमारत अगर ऋषिकेश विधानसभा में आप दिखाएं जो पिछले पंद्रह सालों में ऋषिकेश के विधायक, मैं नाम लेना चाहूँगा उनका, प्रेमचंद अग्रवाल जी का, और पहले वो कहते थे साहब मैं मंत्री नहीं बन पाया इसलिए काम नहीं हुआ, और अब वो स्वयं कहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री से भी ऊंची कुर्सी पर बैठता हूं, और आज वो विधानसभा के अध्यक्ष हैं। साढ़े चार साल, पौने पाँच साल आपके सामने हो गए हैं और विधानसभा अध्यक्ष रहते हुए भी वो एक भी ऐसा काम नहीं है जो ऋषिकेश विधानसभा में उनके द्वारा किया गया हो। मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा निराशाजनक कार्यकाल किसी का नहीं हो सकता।
चलिए, कांग्रेस ने बता दिया निराशाजनक कार्यकाल। आप आप भी बता दीजिए, आपके नए नए वादे हैं Uttarakhand में, आप आप लोग आए हो नए वादों के साथ, नई आप इन इनकी कमजोरियों को देख रहे होंगे कहीं ना कहीं। आप पहले तो इनकी कमजोरियां गिना दीजिए, अपने वादे तो हम आपके सुन ही रहे हैं।
देखिए, पिछले बीस से इक्कीस वर्षों में चाहे भाजपा की सरकार रही हो चाहे कांग्रेस की, दोनों ही सरकारों ने जनता के साथ साथ अपने कार्यकर्ताओं को भी ठगने का काम किया। आज उनके कार्यकर्ता भी ठगे महसूस कर रहे हैं। ऋषिकेश विधानसभा की <clears throat> जहाँ तक बात की जाए तो यहाँ पर कांग्रेस के भी विधायक रहे हैं, जो मंत्री रहे हैं, सुरभि संजवान जी, और पिछले पंद्रह सालों से ऋषिकेश की जनता जिनको ढो रही है, प्रेमचंद अग्रवाल जी, उनका जो पंद्रह साल का कार्यकाल है बेहद निराशाजनक है। मैं तो यही कहूँगा पंद्रह साल बुरे हाल, पंद्रह साल बदहाल, पंद्रह साल <clears throat> ये जो बीते हैं इस पंद्रह सालों में जो हमारे माननीय विधायक रहे हैं, उन्होंने ना तो किसी कभी कृषि को लेकर बात की, ना कभी पशुपालन को लेकर बात की, ना कभी उद्योगों को लेकर बात की, ना कभी पर्यटन को लेकर बात की, <clears throat> ना ही उन्होंने कभी शिक्षा स्वास्थ्य जैसी मूलभूत सुविधाओं पर कोई कदम उठाया। जैसा कि अभी बड़े भाई खरोला जी भी कह रहे थे कि प्राइमरी स्कूल, आप प्राइमरी स्कूल छोड़िए, ऋषिकेश के अंदर एक बहुत बढ़िया एक ग्रेड का डिग्री कॉलेज हुआ करता था, उसको भी अपने राजनीतिक भेंट चढ़ा दिया गया और उसको श्रीदेव सुमन का कैंपस बना दिया गया। जबकि चाहिए क्या था कि एक नया डिग्री कॉलेज जो ग्रामीण क्षेत्र में खुलना चाहिए था, वो नहीं खुल पाया। उसमें भाजपा और कांग्रेस दोनों ही नाकाम साबित हुए हैं, क्योंकि कांग्रेस ने भी उस पर बहुत सारे वादे किए, वो भी नहीं कर पाई। लेकिन जहाँ तक वर्तमान में अगर ऋषिकेश विधानसभा की बात करें तो अगर आप उसकी अगल बगल की विधानसभाओं से भी आप तुलना करेंगे तो अट्ठारह किलोमीटर की जो ये ऋषिकेश विधानसभा है, इसमें ऋषिकेश बहुत पीछे पिछड़ चुका है। और अभी जितने भी बातें हमारे जो भाई संजीव चौहान जी जो भाजपा से हैं उन्होंने गिनाई, वो टोटल केंद्र की योजना गिना रहे थे। मैं उनसे भी आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहूँगा कि वो विधायक जी के सड़क को और केंद्र की योजनाओं को छोड़कर कोई पांच काम हमें गिनाते जाएं आपके चैनल के सामने।
चलिए, आपको बड़े बड़ा घेरा जा रहा है कि आपके पांच काम गिना दीजिए। क्यों जनता इतना नाराज है आपसे? आपके अपोजिशन, चलो अपोजिशन का काम है सवाल पूछना, पर जनता नाराज क्यों है? काफ़ी आपने जब आपसे सवाल किया गया, आपने उपलब्धियों की गिनाई गई, तो आपने पूरे प्रदेश भर की गिना दी। आप अपने अपने अपनी विधानसभा का गिनाए, विधानसभा के बारे में बताएं सिर्फ।
आप बोलते हैं कि मैंने जो गिनाए हैं ये देश की योजना है, प्रदेश की योजना है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जहां हम बैठे हैं ये ये जो घाट है ये ऋषिकेश विधानसभा के अंदर आता है या नहीं आता है? जो ये मरीन ड्राइव बना है ये ऋषिकेश विधानसभा के अंदर आता है या नहीं आता है? जो यहाँ पे योग नगरी रेलवे स्टेशन है ये ऋषिकेश विधानसभा के अंदर आता है या नहीं आता है? अपना जो एम्स है ऋषिकेश विधानसभा के अंदर आता है या नहीं आता है?
इसमें क्षेत्रीय विधायक का क्या रोल है, जरा ये भी पूछ लीजिएगा इनसे कि क्षेत्रीय विधायक का क्या रोल है।
तो भारतीय भारतीय जनता पार्टी में भारतीय जब हम कोई काम करते हैं, हम किसी पार्टी के सिंबल में जीतते हैं, जो भी काम होते हैं, चाहे वो विधानसभा में हो, प्रदेश में हो, चाहे देश में हो, हर भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता का इसमें योगदान रहता है और हर कार्यकर्ता का योगदान है। आज इतना आप बदलाव देख रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का योगदान है। और आप जो बोल रहे हैं हर घर हर हर घर जल हर घर नल, वो भी तो प्रदेश की योजना है। और इस विधानसभा में जो कार्य हो रहे हैं, मैं तो अपने जिला पंचायत क्षेत्र की बात बताता हूँ, मैंने नब्बे से ज़्यादा वहाँ रोडें बना दी है, तो वो भी तो मैंने प्रदेश की तो योजना है और प्रदेश की योजना को मैंने अपने जिला पंचायत क्षेत्र में लाया हूँ और ऋषिकेश विधानसभा क्षेत्र में आई है, तो ये भी तो काम ही है। इन कामों को क्यों नकार रहे हैं हम? आज आप देख रहे होंगे हाईवे पे जो स्ट्रीट लाइटें हैं एम डी डी ए के माध्यम से, आपको रात को आप निकलेंगे, पहले रात को डर लगता था, आज आप अपनी गाड़ी की लाइट बंद भी करेंगे तभी भी यहाँ से लेके आप नेपाली फार्म तक बिना लाइट बंद करे लाइट बंद करे आप जो है निकल सकते हैं। तो ये भी तो योजनाएं हैं, ये इन योजनाओं को हम क्यों नकार रहे हैं, इन कामों को हम एक्सेप्ट क्यों नहीं करते हैं? ये अगर केंद्र की योजना है, करे तो भारतीय जनता पार्टी ने है, हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
तो कहीं ना कहीं मार्केटिंग की कमी लग रही है मुझे फिर, कि लोग हैं, लोगों तक योजना आपकी पहुंच नहीं पा रही। जनता से कोई सवाल लेना चाहेगा जनता? हाँ जी, कोई? हाँ जी, हाँ जी, एक मिनट जरा, मैं जनता इनका कोई इनके जी जी चलिए बताइए बताइए जी।
बहुत अच्छे अच्छे काम गिनाए हैं, तो जरा मैं इनसे ये पूछना चाहता हूं कि एक काम करिए, पूरे भारतवर्ष की जितनी विधानसभाएं हैं वहां से आप नरेंद्र मोदी जी को चुनाव लड़ाइए, विधायकों को मत लड़ाइए, सब जगह नरेंद्र मोदी जी को लड़ाइए और यूं कहिए भाई सब कुछ वही करेंगे। भाई क्षेत्रीय विधायक नाम की भी कोई चिड़िया होती है या नहीं होती है? जिस जिस त्रिवेणी घाट की बात कर रहे हैं, ये त्रिवेणी घाट तो uttar pradesh के जमाने में बना था। जिस मेरीन ड्राइव की ये बात कर रहे हैं, ये एन डी तिवारी की सरकार में बना, जब कांग्रेस का विधायक ऋषिकेश में था, पहला विधायक, ये तब का है। आप रेलवे स्टेशन की बात करेंगे, आप भारतमाला की बात करेंगे, तो फिर तो सीधे सीधे आप केंद्र सरकार की बात चले गए ना।
मगर ये गंगा जी को साफ करने के लिए एस टी पी प्लांट कब बने? ये एस टी पी प्लांट जो गंगा जी में आचमन नहीं कर पाते थे, जो आचमन नहीं कर पाते थे।
अब ये अब ये बताइए, ये जिला पंचायत के मेंबर है, अब ये जिला पंचायत की सड़क को अगर ऋषिकेश के विधायक के नाम पर चढ़ाना चाहते हैं तो फिर जिला पंचायत का चुनाव भी प्रेमचंद जी को चढ़ा लड़ा, लड़ा दीजिए, फिर ब्लॉक प्रमुख भी उन्हीं को बना दीजिए, फिर सारे काम उन्हीं के नाम चढ़ा दीजिए। अब वो कहते हैं कि साहब मैंने फ्लाईओवर बनाए चार। अरे भाई ऋषिकेश विधानसभा के बगल से अगर चार फ्लाईओवर गए हैं तो ये केंद्र सरकार की उपलब्धि है या ऋषिकेश के विधायक की उपलब्धि है? ऋषिकेश के विधायक ने तो ऋषिकेश का वो सर्वनाश किया है कि मैं बता रहा हूं आपको कि अगर आप अगर आप ऋषिकेश को गौर से देखेंगे, अगर ये सारे तगमे उन्हीं को देना चाहते हैं तो ये देखो बाढ़ आए हुए एक महीना हो गया है, वो सारा रेता पड़ा है त्रिवेणी घाट पे, तो इसको भी ऋषिकेश के विधायक साहब कर ले। फिर ये पेड़ का इतना बड़ा देखिए कितना बड़ा पेड़ टूट करके आ रखा है त्रिवेणी घाट पे, यहाँ पूरे देश के श्रद्धालु घूमने के लिए आ रहे हैं। क्या ये अच्छा लग रहा है आपको, इतना बड़ा पेड़ का तना यहाँ पड़ा हुआ है, जबकि एक महीना हो गया बाढ़ को गए हुए। आप आप बात करिए, अगर केंद्र सरकार की बात करनी है तो डीजल पेट्रोल गैस की बात करिए, फिर फिर आइए कि कहाँ है डीजल का रेट।
बात तो सही है सब, बात तो बिल्कुल सही है इनकी। अगर आप पूरा गिनाना चाहते हैं तो डीजल पेट्रोल, ये महंगाई, बेरोजगारी, इन पे क्यों नहीं बात होती है?
चलो सारी बात अभी आ, आपके आपकी बड़े भाई राजपाल खुरोला जी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं।
जी सारी इन पे बात कीजिए आप।
अभी दस रुपए केंद्र द्वारा और पांच रुपए दस रुपए डीजल में, पांच रुपए पेट्रोल में जो आ, कम करे गए हैं।
अरे साहब एक चीज बताएं, कि, किसको ठग रहे हैं? रोज बढ़ाओगे और एक दिन घटाओगे।
अभी पूरी बात तो पूरी बात तो रखने दीजिए मेरे को।
जी जी
और उसमें से दो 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 रुपए राज्य राज्य सरकार ने करे हैं।
चार सीटें हार गए तब घटे।
उस वो भी वो भी राज्य नहीं नहीं आप गलत बोल रहे हैं। इसमें इसमें जो हमारी जो सीटें बड़ी हैं वहां पे अन्य राज्यों में, उसको तो आप भूल ही गए हैं।
हिमाचल में तो भाजपा की सरकार है, वहां कांग्रेस की चार सीटें जीत गई, चार में से
हिम हिम चल कहीं
चलिए हिमाचल पे बात नहीं, अभी यहीं पे बात करें।
चार।
हाँ जी
और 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 दो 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 रुपए जो राज्य सरकार ने कम करे हैं भारतीय जनता पार्टी के, आप इनसे पूछिए कांग्रेस शासित राज्यों में क्यों नहीं कम हुए?
तो बीस बीस रुपए जो बढ़ाए उसको कौन देखेगा?
कांग्रेस शासित राज्यों में वहां लूटा जा रहा है उल्टा, वहां कम क्यों नहीं हुए? आप इनसे पूछिए ना। यहाँ तो राज्य सरकार ने भी कम करे हैं, मगर इनके इनके राज्य की सरकारों में एक रुपए कम नहीं करे। इसका मतलब अगर कांग्रेस की सरकार होती तो बहुत ज्यादा लूट होती।
चलिए, दिल्ली में आपने कम किए हैं जी?
दिल्ली में ऑलरेडी डीजल में आठ रुपये पहले कम कर दिए गए थे, आज से कई महीने पूर्व।
अच्छा, हम्म,
और देखिए हम ऋषिकेश में बैठे हैं, ऋषिकेश विधानसभा पे ही बात करेंगे।
नहीं नहीं वैसे ही पूछ रहे हैं, जनरली पूछ रहे हैं, डीजल पेट्रोल पे बड़े प्रभावी होता है।
बिल्कुल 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 पहले ही कर दिए थे दिल्ली में, पहले ही दिल्ली सरकार ने आठ रुपये पहले रेट घटा दिए थे और काफ़ी पहले घटा दिए थे। केंद्र सरकार ने तो अब कम किए हैं।
अभी मैं माननीय हमारे <clears throat> Sanjeev भाई से पूछना चाहूँगा कि ऋषिकेश में पिछले अभी इन्होंने काफ़ी सारी योजनाएं गिनाई, तो एक I T I college बनवा देते, एक पॉलिटेक्निक कॉलेज जो उन्हीं की ग्राम सभा के अंतर्गत पड़ता है खदरी में, उसमें आज भी एक ही ट्रेड है और वो बिल्डिंग की हालत ऐसी रहती है जैसे यहाँ रेत आ जाता है ना, वैसे ही वहाँ भी बाढ़ आ जाती है।
हाँ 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 हम्म
इनके बगल में इतनी बड़ी गौरी माफी है, वो हर बार बाढ़ प्रभावित हो जाती है, चुनाव आता है उसकी याद आती है, उसके बाद फिर गायब हो जाते हैं। ऋषिकेश के अंदर एक आप I T I college नहीं खोल पाए, एक नर्सिंग का कॉलेज नहीं खोल पाए, नया डिग्री कॉलेज की मांग अभी भी सपनों में चल रही है जो हर बार इनके मैनिफेस्टो में होती है। व्यापारियों के लिए आज तक कोई व्यापार की नीति नहीं लेके आ पाए। <clears throat> खेल स्टेडियम के नाम पर आज तक बगल में डोईवाला में खेल स्टेडियम खुल सकता है, ऋषिकेश में नहीं खुल सकता। ऋषिकेश के बच्चों को पढ़ाई करनी हो तो देहरादून जाइए, खेलना है तो देहरादून जाइए, कोचिंग करनी है तो देहरादून जाइए। मतलब ऋषिकेश विधानसभा में मैं सोच रहा हूँ कि विकास जो भाजपा लोगों को दिखाती है वो खो कहाँ गया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, वो मिल क्यों नहीं रहा है।
चलिए जनता से पूछ लेते हैं कहाँ खो गया। अब मैडम आप कुछ कहना चाह रही हैं आज?
कहना चाहेंगे, मेरा नाम है पुष्पा पांडे और मैं जानना चाहती हूँ कि महिलाओं के लिए क्या किया है। गंगा जी पे किया, वहाँ किया, यहाँ किया, महिलाओं के लिए क्या किया गया है? हम तो महिलाओं की तरफ से आए हैं।
ये आप ये भाजपा से सवाल है आपका?
बिल्कुल जी जी, और हम चाहेंगे कि उसका जवाब दें।
जी जी, भाजपा से भाजपा से सवाल है, महिलाओं के लिए आपने क्या किया? बहुत बड़ा प्रश्न।
आज सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे जो ऋषिकेश की महापौर है महिला है, और हर पंचायत चुनाव में पचास परसेंट का आरक्षण महिलाओं को दिया है और महिलाओं को अधिकार दिया है कि आप अपनी बातें, अपनी जितनी भी समस्याएं आप खुल के रखिए। इससे बड़ी बात कहां पे होगी। और बात रही महिलाओं के सम्मान की, आप ऋषिकेश में आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, क्राइम का रिकॉर्ड, कोई भी महिलाओं के प्रति कोई भी क्राइम का रिकॉर्ड नहीं मिलेगा आपको।
चलिए आपका जवाब आपको मिल गया, महिलाओं के प्रति क्राइम का रिकॉर्ड नहीं मिलेगा, महिलाएं सुरक्षित हैं। जी और कोई और कोई सवाल यहाँ से? हाँ जी, और कोई सवाल करना चाह रहा है यहाँ से? हाँ जी, आप बोलना चाह रहे हैं? हाँ जी, आप बोलिए।
मैं ये बोलना चाहता हूँ,
हाथ उठाइएगा जिस जिसको प्रश्न करना है।
एक छोटा सा, मैं तो राजनीति से ज़्यादा इतना मेरे को परिचित नहीं हूँ।
हम्म
ये प्रेमचंद्र अग्रवाल जी का घर जहाँ पे है वहाँ से डिस्टेंस से डिग्री कॉलेज कितने दूर की डिस्टेंस है, ये ज़रा थोड़ा बता देंगे।
हाँ जी,
उसकी हालत थोड़ा उसकी हालत थोड़ा थोड़ा बयां कर कर क्या वो उसमें रोना आता देख के बाहर से, ऐसा लगता है कि कोई पशु पशु का भी वो नहीं होता हो उतना अच्छा।
आपका सवाल, आप सवाल सुन पा रहे हैं इनका?
सौ मीटर की दूरी पे भी नहीं है वो डिस्टेंस। ज़्यादातर बहुत रोना आता है ये दुख के। छोटे से छोटे स्टूडेंट कैसे पढ़ेगा जब डिग्री कॉलेज की हालत है। इसकी थोड़ा सा ज़रा वो बता दीजिए, इसका क्या हालत क्यों है।
चलिए प्रेमचंद्र अग्रवाल जी को बड़ा घेरा जा रहा है, इसका मतलब काम कुछ हुआ नहीं है, ऊंची कुर्सी उन्होंने देख ली।
आवाज कम आई थी।
जी जी, आवाज कम आई थी, अपना प्रश्न दोबारा से जोर से बोल दीजिए।
मैं ये बोलना चाहता हूँ, जो डिग्री कॉलेज की हालत है, जो प्रेमचंद्र अग्रवाल जी के सौ मीटर पे घर है दूर, उसकी ऐसी हालत क्यों है आज के डेट में?
आपकी बात का मैं जवाब देना चाहता हूं। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम था, उस कार्यक्रम में माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा घोषणा इस चीज की करी गई डिग्री कॉलेज के लिए। एक चीज ये जो, हाँ घोषणा आ,
अच्छा, घोषणा कब हुई है? अब एक घोषणा पे बात हुई, घोषणा कब हुई थी ये?
ये ये घोषणा अभी हुई है एक महीने पहले। जब
अच्छा, साढ़े चार साल, चार साल आठ महीने का लगभग हो चुके हैं आप लोगों को, दो महीने रह गए हैं आचार संहिता लगने में। आप घोषणाओं की याद आपको अब आई, कॉलेज आपको अब दिखा, स्कूल अब अब दिख रहे हैं, क्यों लास्ट में क्यों?
देखो, मेरा ये मानना है कि स्कूलों की ऐसी कोई समस्या नहीं है, थोड़ी बहुत समस्या होगी उसको भी समाधान करने में लगे हुए हैं। और बहुत सारे मैंने आपको बोला नब्बे परसेंट काम हुए, टेन परसेंट काम रह गए होंगे, उनको भी करेंगे, मगर उनकी भी घोषणाएं हो रखी हैं।
सर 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 शिक्षा आपके टेन परसेंट में आती है। शिक्षा होगी तो विकास होगा। जब विकास, आपको शिक्षा को आपने लास्ट में रखा, अब बाकी कामों को आप पहले गिना रहे हो। मेरा रेल का बन गया, मेरा ये मैरीन ड्राइव बन गया, ये सब आप पहले गिना रहे हो। शिक्षा लास्ट में आती है, स्वास्थ्य लास्ट में आता है।
नहीं, शिक्षा के लिए मैंने लास्ट नहीं बोला है, मैंने डिग्री कॉलेज बनेगा, मगर डिग्री कॉलेज हमारे ऋषिकेश में है और उसको डेवलप करा जा रहा है, उसमें भी फैकल्टियां बढ़ाई गई हैं। और जो नए डिग्री कॉलेज की बात कर रहे हैं, आपका ये बोलना है, दरअसल क्या है कि ग्रामीण क्षेत्र में डिग्री कॉलेज की एक डिमांड है, जहां पे लैंड ना मिलने के कारण थोड़ी सी दिक्कत हुई है और वहां पे एक बड़ी लैंड चाहिए जहां पे फॉरेस्ट का एक विवाद चल रहा है, उस कारण दिक्कत आई है। मगर माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा बोला गया है कि डिग्री कॉलेज भी बनेगा, उन्होंने जो वादा करा है वो वादा जरूर पूरा करेंगे।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा, हाँ जी महात्मा जी कुछ कहना चाह रहे हैं। हाँ जी,
नहीं, बताया ये किस विषय में हो रहा है पहले तो बताएं।
विषय इन सबसे सबसे पूछा जा रहा है कि इन्होंने आज तक कितना विकास किया अपने का ऋषिका ऋषिकेश विधानसभा के उपलक्ष्य में हो रहा है ये ये अपने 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 प्रतिनिधि हैं सभी लोग।
जी जी
आप बाहर से हैं, यहाँ से हैं?
नहीं नहीं मैं यहीं से हूँ।
यहीं से लोकल हैं जी।
मैं अखिल भारतीय संत समिति का महासचिव हूँ यहाँ का, और उसके नाते मैं आप लोगों से एक प्रश्न करूँगा, क्योंकि ये जो धर्म नगरी जिसमें आप बैठे हुए अपने विचार रख रहे हैं, बहुत सुंदर लगा कि आप सामूहिक सब लोगों के बीच में हैं।
अच्छा,
एक तो यही बहुत प्रसन्नता है, इसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। लेकिन आप कृपा करके ये बताएं कि हमारा जो धर्म और संस्कृति के ऊपर प्रहार करके लोग वोट मांगते हैं, और कोई कह रहा जी बिजली फ्री दे देंगे, कोई कहता जी हम आपकी फीस माफ़ कर देंगे, कोई कहता जी हम रोहिंग्या को बसा देंगे, कोई कुछ कह रहा, कोई ये तुष्टिकरण की नीति कब तक चलेगी? तीनों से प्रश्न है, क्या इस धर्म संस्कृति को कोई बचाने के लिए आगे आएगा या नहीं आएगा?
बहुत बड़ा प्रश्न है जी धर्म। हाँ, पहले तो आम आदमी पार्टी से ही पूछ लेते हैं जी उनके। हाँ जी
अभी हम लोगों ने जो सबसे पहले Uttarakhand के लिए नव निर्माण की जो बात की है, उसमें हमने पहला ही जो काम है वो करने के लिए, जिसके लिए हम लोग संकल्पबद्ध हैं, वो है Uttarakhand को हिंदुओं की आध्यात्मिक राजधानी बनाने की हम पैरवी कर रहे हैं और उस काम को हम करेंगे सरकार आने के तुरंत बाद।
दूसरी बात
बोलिए बोलिए,
दूसरी बात अभी उन्होंने स्कूल्स की चल रही थी, तो मैं कहना चाहूँगा कि जहाँ पर जितने भी जितने भी इंटर कॉलेज यहाँ पर है ना, या तो यहाँ पर शिक्षक नहीं है, और शिक्षक है तो आधे से ज़्यादा विषय गायब है।
जोर से जोर से बोल दीजिए, जोर। हाँ जी,
मैं जिस ग्राम सभा का रहने वाला हूँ, हरिपुर कला इंटर कॉलेज,
उनका उनका प्रश्न था धर्म नगरी, धर्म नगरी पे प्रश्न था, क्यों धर्मों में बांटा जा रहा है इसको?
कौन बांट रहा है?
आप पार्टियों पर आरोप है
हम तो कोई, हमें तो ऐसा लगता नहीं कोई बांट रहा है।
नहीं? चलिए, आप पे भी आरोप है जी, ये आप तीनों पे आरोप है।
देखिए देखिए भारतीय जनता पार्टी अलग अलग वेश में अलग अलग तरीके से प्रकट होती है और जब विकास की मुद्दे की बात होती है, महंगाई की बात होती है, भ्रष्टाचार की बात होती है, रोजगार की बात होती है, तो सीधे सीधे धर्म सामने आ जाता है, धर्म खतरे में है। अब ना तो हिंदुस्तान का राजा कोई मुगल शासक है, ना हिंदुस्तान में कोई ऐसा प्रकोप हो रखा है कि हंटर मार मार के जनेऊ जलाए जा रहे हों या किसी को फांसी पर लटकाया जा रहा हो या किसी हिंदू का धर्म संकट में हो। जब जब भी हम लोग, विपक्ष के लोग ये मुद्दा उठाते हैं कि महंगाई क्यों बढ़ रही है, बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है और जितना भ्रष्टाचार इनकी सरकार में हो रहा है वो क्यों हो रहा है, तो सीधे सीधे धर्म को आगे खड़ा कर दिया जाता है। मुद्दे से भटकाने का सिर्फ एक और एक ही तरीका है। हम बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं इन्होंने कहा हर घर जल हर घर नल। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जो पूर्व हो गए हैं, उन्हीं की विधानसभा रानी पोखरी के एक इलाका है जहां मानकी गांव है, वहां पांच घर ऐसे हैं आज भी कि वो पिछले दो साल से जल निगम के जल संस्थान के चक्कर काट रहे हैं, उनको पानी का कनेक्शन नहीं मिल रहा है, जबकि मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री की कॉन्स्टिट्यूंसी का क्षेत्र है। इन्होंने कहा रेलवे स्टेशन बना दिया। अरे भाई रेलवे स्टेशन ही तो बना, ट्रेन कहीं गई आज तक वहां से? ऋषिकेश से ट्रेन पहले भी आती थी, आज भी ऋषिकेश से ट्रेन आ रही है। ऋषिकेश से जिस दिन आगे चली जाएगी उस दिन कहिएगा कि ऋषिकेश का रेलवे स्टेशन बन गया, वरना खाली खड़ी करने के लिए गाड़ी की बहुत जगह है हमारे पास।
चलिए, धर्म धर्म पे इन्होंने बोल दिया, हम भी नहीं है, उन्होंने भी कह दिया हमारा भी है, सबसे सब मना करते हैं। हाँ जी, आप भी, आप भी, हाँ जी,
देखो मैं
महंगाई की बात भी कर लो, गैस सिलेंडर की बात करो ना, आप बात करो ना, आज खाने के तेल की बात करो, आप
मैं, मैं चलो चलो मैं ए,
जी जी जी।
डीजल की बात करो, आप पेट्रोल की बात करो, आप बात करो ना।
मैं खुल के मैं खुल के बोलता हूं। मैं अपने क्षेत्र में लव लव जिहाद, लैंड जिहाद, व्यापार जिहाद खुल के विरोध करता हूं।
अरे हमने तो किसी को कहा ही नहीं भैया, हमने किसी को कहा ही नहीं, हमने धर्म के नाम पर तो कोई शब्द भी नहीं बोला।
और मैं बोलता हूं धर्म की बात खुल के करनी चाहिए।
हमने कहा महंगाई की बात, की बात, हमने कहा
जो लोग धर्म की बात नहीं करते वो अपने समाज के लिए नास्तिक होते हैं। और धर्म की बात नहीं करोगे तो आप एक चीज बताओ, आप अपना आप आप धर्म की बात धर्म की बात करनी भी जरूरी है। धर्म की बात नहीं करोगे तो किस चीज की बात करोगे? आप अपना अस्तित्व जब खो दोगे तो किस चीज की बात करोगे? तो मैं तो बोलता हूँ खुल के धर्म की बात करनी चाहिए। और लव जिहाद, लैंड जिहाद, जितने भी ये जिहाद चल, मेरे सामने की घटना है, मेरे सामने की घटना है।
ये Uttarakhand में नहीं होता भैया कुछ भी, ये ऋषिकेश में नहीं होता है, ऋषिकेश में नहीं होता सर।
एक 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 लव जिहाद के मैटर में एक, एक लव जिहाद के मैटर में ऋषिकेश की घटना बता रहा हूँ। एक लव जिहाद के मैटर में दो महीने लगे जिस लड़की को छुड़ाने में, ये ऋषिकेश की घटना है। और यहाँ पे लैंड जिहाद का बहुत बड़ा व्यापार चल रहा है।
चलिए चलिए, हाँ जी, आप बड़ा बढ़ चढ़ के बोल रहे हैं, पूछिए किससे प्रश्न पूछना है आपको।
भाई साहब, जो आपने महंगाई वाली बात करी डीजल या पेट्रोल की, जितने भी बीजेपी शासित प्रदेश हैं उसमें पेट्रोल कम हो गया है। आज की डेट में बारह रुपए आज भी कम हुआ है। लेकिन जी भाई साहब कुछ भी हो ना, राजस्थान में कम क्यों नहीं हुआ ये बताइए ना आप। राजस्थान में कम क्यों नहीं हुआ? आप आप कांग्रेस के प्रतिनिधि बन के बैठे हो तो सब प्रश्न तो हम आपसे पूछेंगे ना, हम वो थोड़े ना प्रश्न हम आपसे पूछेंगे,
चलिए चलिए, कांग्रेस उनका प्रश्न कांग्रेस से है, आप उसका जवाब दीजिए ना।
हम आपसे पूछेंगे ना। जितने भी कांग्रेस के शासित प्रदेश है उसमें कम क्यों नहीं हुआ ना, हम आपसे पूछ रहे हैं भाई साहब। उधर आऊँ या इधर आऊँ, बात तो वही पड़ रही है ना।
हाँ जी हाँ जी, वो पूछ रहे हैं कि बीजेपी शासित प्रदेश में सब जगह पेट्रोल के दाम कम हुए हैं, आपके उसमें कम क्यों नहीं हुए?
राजस्थान में पिचासी रुपए चल रहा है, Uttarakhand में सौ रुपए चल रहा है। आप जाइए, आप पता करो ना। अरे भैया मैं बता रहा हूँ ना, आपने सवाल खड़ा कर दिया, आपने सवाल खड़ा कर दिया, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ राजस्थान में पिचासी रुपए का रेट चल रहा है, Uttarakhand में सौ रुपए का रेट चल रहा है।
ठीक है ठीक है ठीक है,
अब राजस्थान में कम है या Uttarakhand में कम है, ये आप बता दीजिए मुझे। Uttarakhand में सौ रुपए से ऊपर पहुंच गया तो कौन जिम्मेदार है? अरे सरकार इनकम हो रही है तो आप, आप मुख्यमंत्री आप हो या वित्त मंत्री हो?
चलिए चलिए चल चलिए चलिए चलिए, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, एक सवाल और है इनका। हाँ जी,
देखो, सवाल तो बहुत सारे हैं और ये सवालों में पीछे हट जाएंगे, उस पोजीशन में मामला नहीं बन पाएगा।
आ रहा हूँ आ रहा हूँ आपके पास।
लेकिन मैं आपको यही सांत्वना दूंगा कि इस देश को और इस राष्ट्र को, जैसे अभी भाई साहब ने कहा कि जी हमारे धर्म पे बात बात ले आते हैं, अगर धर्म नहीं बचेगा, संस्कृति नहीं बचेगी तो हमें पेट्रोल में आग नहीं लगानी। पहले भी आयुध क्षेत्र खूब जले हैं, हाल बेहाल बहुत देश का। पहले एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए ना, फिर जवाब के टाइम पर जवाब दे लीजिएगा। लेकिन अगर जो राष्ट्र का नहीं हो सकता और एक हिंदुत्व का नहीं हो सकता, संस्कृति का नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे पास ये लास्ट खेप बची है जिसको हम अपनी जान दे के भी बचाने का प्रयास करेंगे। हमें आपकी किसी पार्टी से कोई विरोध नहीं है, लेकिन जो राष्ट्र की बात और धर्म की बात करता हो हम उसके साथ खड़े हैं।
चलिए जी, चलिए, आपने आप जवाब देना चाहो? हाँ चलो लीजिए।
अरे गुरुजी जवाब तो सुननी, अब ऐसे ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा कि सवाल करेंगे जवाब नहीं सुनेंगे, ऐसे काम ऐसे काम नहीं चलेगा।
हाँ जी जी जी, जवाब सुन लीजिए। सवाल सवाल तो जवाब तो बनता है, जवाब बनता है।
आप खाली भगवा कपड़े पहनने से हिंदू नहीं बनोगे, मेरे से बड़े हिंदू आप नहीं हो सकते। नहीं, मैं सब मैं आपसे बड़ा हिंदू हूँ, आप कैसे कह सकते हो आप बड़े हिंदू? आप तिलक लगा के भगवा कपड़े पहन के बोलोगे कि मेरे से बड़ा कोई हिंदू नहीं है तो ये गलत बात है। नहीं, मैं हिंदू परिवार में पैदा हुआ हूँ, सुबह सुबह पूजा करता हूँ, शाम को पूजा करता हूँ।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पहले सवाल सवाल आपने कर दिया, जवाब ले लीजिए।
आप आ, नहीं, आप आप आपने सवाल आपने सवाल किया, मेरा जवाब सुनेंगे आप। आपको आप भगवा कपड़े पहन के इस तरीके भाषा का प्रयोग ना करें, आप गलत आप गलत आरोप लगा रहे हैं। आप आप कैसे बोल सकते हैं कि मैं हिंदू नहीं हूं? आप कैसे कह सकते हो कि कांग्रेस वाला कोई हिंदू नहीं हो सकता?
चलिए
आपने कहा कि आखिरी खेप है। अरे भैया, जिस जिस देश में जिस देश में पिचहत्तर करोड़ हिंदू रहते हैं, अगर आप में दम है, नरेंद्र मोदी में दम है, तो इसको हिंदू राष्ट्र बना के दिखाइए आप, हम आपके साथ खड़े हैं। आप बनाइए ना, ये स्वामी जी खड़े हैं, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, आप इस हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बना के दिखाइए, हम आपके साथ खड़े हैं। आप कराइए ना, आप प्रस्ताव लेके आइए ना, इस देश में राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, भाजपा ने नहीं बनाया। इसका ध्यान रखिएगा आप बात को, नरेंद्र मोदी ने नहीं बनाया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश से राम मंदिर बन रहा है। मैं फिर बोल रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश से राम मंदिर बन रहा है, इसका हमने सम्मान किया है। आप भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का आप विधेयक लेकर के आइए, हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन खाली बोलने से काम नहीं चलेगा, ये झूठ बोलने से काम नहीं चलेगा। आप बनाइए हिंदू राष्ट्र, हम आपके साथ खड़े हैं, बनाइए ना, आप बनाइए ना। अरे बी पी आई क्यों होगा, हम तो ऋषिकेश के वासी है, आप तो किराएदार हो, हमारी जन्म हमारी जन्मस्थली है, आप तो किराएदार हो।
एक मिनट एक मिनट भाई साहब भाई साहब संजीव जी से पूछना चाह रहे हैं। हाँ जी, हाँ जोर से बोलिए
जी, मैं श्यामपुर में रहता हूँ, मैं श्यामपुर में रहता हूँ। श्यामपुर का श्यामपुर का फ्लाईओवर कब बनेगा?
संजीव जी, आप आगे आइए।
श्यामपुर, संजीव जी, श्यामपुर का फ्लाईओवर कब बनेगा, थोड़ा सा जरा मुझे बता दीजिए। मैं पच्चीस
संजीव जी, संजीव जी फ्लाईओवर कब बनेगा श्यामपुर का?
जो ऋषि श्यामपुर में जो फ्लाईओवर की बात आ रही है, जो हाईवे पहले डाइवर्ट हो रखा था, वहां पे वह वहां पे रोड जो रोड की जो एस्टीमेट बढ़, ज्यादा बढ़ने के कारण उसको फ्लाईओवर की अभी जब मुख्यमंत्री जी आए थे उन्होंने उस चीज के लिए बोला कि ये फ्लाईओवर जल्दी ये फ्लाईओवर बनने वाला है, उसका उसका सर्वे हो चुका है।
महिलाएं आगे आए सवाल करने में। अच्छा चलिए, ये कहते हैं सर्वे हो चुका है, घोषणाएं हो चुकी हैं, पर सर्वे और घोषणाएं सब लास्ट में ही हो रही है इनकी।
फ्लाईओवर वाली जो आपने बात
चालीस साल से हम रह रहे हैं वहाँ पर, वही वही पुल वही है।
चलिए, और कोई प्रश्न करना चाह रहा है यहाँ पर? हाँ जी, एक भाई साहब बड़ी मूछें बड़ी ताऊ पे लगा रखी है, आ जाओ आगे। <laughs> अच्छा चलिए चलिए, हाँ जी, आम आदमी पार्टी कुछ बोलना चाह रही है। हाँ जी बताएं।
मैं संजीव भाई से पूछना चाहूँगा, एक तो ये तीन मुख्यमंत्री Uttarakhand में इनको बदलने की क्या जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इन्होंने बड़ी बड़ी बातें भी करी कि ये हो गया, फलाना हो गया, फलाना हो गया, तो ये सब हो गया, तो तीन मुख्यमंत्री की नौबत क्यों आई?
अच्छा एक चीज बताऊं मैं आपको, ये उनका अंदरूनी मामला है, वो तीन बदले तीस बदले, उनके यहाँ कम से कम एक चीज बताएं, उनके यहाँ उम्मीदें तो हैं कि हाँ मैं भी बनूंगा मुख्यमंत्री, है ना? आपके यहाँ तो उम्मीद ही नहीं है अभी। <laughs> चलिए,
अभी तो हम आए हैं, अभी तो उतरे हैं मैदान में, और दिल्ली में हमने करके दिखाया है, ऐसा नहीं कि करके नहीं दिखाया, और मौका मिलेगा तो यहाँ भी करके दिखाएंगे।
अच्छा, वहां तो आपके मुख्यमंत्री जी की शिकायतें खत्म नहीं होती। कोरोना काल में रोज टीवी पे आ जाते थे सुबह, रोज सुबह रोज सुबह आके उन्होंने भ्रम फैलाया, कुछ नहीं किया।
मैं संजीव भाई को थोड़ा बता दूं, वो जिस व्यक्ति की मृत्यु की आप बात कर रहे हैं, उनका छोटा भाई मेरे साथ ही रहता है,
मैं आपके साथ नहीं हूँ, <laughs> कहीं आप सोचे मैं आपके साथ।
सुनो, आईबी का आईबी का अपना कार्य वो है, वो ड्यूटी करता था, उसको चाकू मार मार के मारा, नाले में गिराया गया है।
उनका छोटा भाई मेरे साथ ही रहता है, धीरज। नॉलेज पूरी रखें। एक तो ये फेसबुक और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जो हमारे नेता पढ़ाई कर लेते हैं ना, इससे बड़ी दिक्कत पैदा हो गई।
उनसे बताओ ना आप, आप ये बताओ ना, वहाँ वहाँ पे जो मौलवी थे, मौलवियों के लिए हत्या करी गई, उनसे बताओ आप।
ये अध्ययन नहीं करते। गूगल में प्रूफ कर दीजिए, गूगल खोलिए, प्रूफ करके दिखाइए कि दिल्ली में Uttarakhand की व्यक्ति की हत्या किसने करी।
मौलवियों के सर करने की क्या दिक्कत पड़ी मंदिर में?
देखिए ऐसा है ऐसा है मुख्यमंत्री बदलना, मुख्यमंत्री रहना, ये आप लोग विधायकों का काम है।
मंदिर में क्या धर्मगुरु नहीं है? अरे भाजपा में तो हर कार्यकर्ता मुख्यमंत्री उसका चेहरा है भाई।
जनता को चाहिए काम, जनता को चाहिए काम, वो आपसे काम के ऊपर सवाल कर रही है, ठीक है।
काम हुआ है और सौ परसेंट हुआ है, डंके की चोट पे बोलता हूं मैं।
जी।
मुख्यमंत्री बदलना इतनी आसान काम नहीं है, इतनी मजाक की बात नहीं है।
आपके टाइम पे क्या हुआ था? हरीश रावत जी, भगोना जी, हरीश रावत जी,
मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री एक कार्यकाल में तीन मुख्यमंत्रियों का बदलना, ये पहली बार इनकी जो पहली सरकार थी उसमें भी पहले खंडूड़ी जी, फिर निशंक जी, फिर खंडूड़ी जी, वो चलता रहा।
भाई साहब, भाई जी आपके टाइम पे भी यही हुआ था, और, और उसके बाद आपके टाइम पे
और मैं समझता हूँ कि तीन मुख्यमंत्री इतनी जल्दी बदले जाना, आप समझ जाइए कि पूरे Uttarakhand में कोई काम नहीं हुआ और एक मुख्यमंत्री तो बेचारा एक महीने में चला गया, उसने शपथ भी नहीं ली।
हरीश रावत जी आज भी उजाड़ बैल बन के घूम रहे हैं।
तो कितना बड़ा दुराचार, कितना बड़ा मतलब कितना कितनी बड़ी मतलब गलत, और उनको सारी मुख्यमंत्री की सुविधाएं मिलेगी।
वो अरे आपको अफसोस क्यों, उनको अफसोस नहीं है?
सबसे बड़ा सवाल ये है कि अब उन सबको सुविधाएं मिलेगी और वो सुविधाएं किसके पैसे से मिलेगी?
नहीं है कोई आप। अरे भैया हमारे हमारी पार्टी में सब सेटिस्फाई है,
वो Uttarakhand के आम आदमी के पैसे से मिलेगी।
क्योंकि हमारे भारतीय जनता पार्टी में करप्शन के लिए नहीं आता कोई।
और मैं आप सब लोगों को बता देना चाहता हूं कि जब जब हम ऋषिकेश विधानसभा की बात करेंगे, ये मुद्दे को भटकाने का काम करेंगे। अगर हम Uttarakhand की बात करेंगे तो ये देश के ऊपर ले आएंगे, अगर हम ऋषिकेश की बात करेंगे तो ये प्रदेश पे ले आएंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया, एक दो बीच में जो लोग आए थे वो मुद्दे को भटकाने के लिए आए थे, वो प्रायोजित लोग हैं, प्रायोजित लोग हैं जो बीच बीच में मुद्दे को भटकाने के लिए आते हैं। महंगाई की बात नहीं करेंगे, बेरोजगारी की बात नहीं करेंगे, आपके भ्रष्टाचार की बात नहीं करेंगे। दो करोड़ रोजगार देने की बात हुई थी, दो करोड़ रोजगार देने की बात हुई थी, वो कहाँ है? आप बताइए, दो करोड़ रोजगार कहाँ है? वो रोजगार कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, क्यों मिलेंगे? भाई नरेंद्र मोदी जी बताएंगे या ऋषिकेश के विधायक बताएंगे? हमें तो समझ में नहीं आता कौन बताएगा।
चलिए हमारे बीच में मोहन असवाल जी यू के डी से, एक मिनट एक मिनट, मोहन असवाल जी यू के डी से आ गए हैं। मोहन असवाल जी का बहुत बहुत स्वागत है। मोहन असवाल जी, पहले तो बताएं आप इतनी लेट कहाँ थे?
बहुत भीड़ है भाई साहब, इस समय त्योहार का समय है और काफ़ी भीड़ है रास्ते में, इसलिए पहुंचने में काफ़ी विलम्ब हो गया।
जी। हम्म चलिए, पहुंच पहुंचने में विलंब हो गया। पार्टियों ने टिकट बांट लिए हैं आपस में, सीटें वीटें सब बट गई, वोट भी बट गया सब। क्या होगा यू के डी का?
भाई साहब यू के डी जो Uttarakhand क्रांति दल ने ही Uttarakhand बनाया है।
तो मजे तो ये लोग ले रहे हैं।
हाँ, ये थोड़ा सा रा, जो राष्ट्रीय पार्टी है, इनके जो है जो काम है वो क्षेत्रीय विकास के लिए नहीं है। जिस प्रकार से क्षेत्र का विकास होना था उस हिसाब से इन राष्ट्रीय पार्टियों ने यहाँ पे नहीं किया। इन्होंने सिर्फ पाला बदलने का काम किया, इसके अलावा ये कुछ नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ अपनी भलाई कर रहे हैं। क्षेत्र की जनता की इनके मन में या दिल में इनकी कहीं भी ऐसी भावना नहीं है कि क्षेत्र का कहीं जो विकास हो या रोजगार रोजगार के संदर्भ में इन्होंने कोई काम किया हो या चिकित्सा के क्षेत्र में कोई इन्होंने अच्छे काम किए हों, ये इस प्रकार के कामों में इनका ध्यान नहीं है। ये सिर्फ अपने अपने ही बारे में सोचते हैं और अपना ही भला संगठन इनके करते हैं।
चलिए, यू के डी जी कह रहे हैं सभी अपना ही भला करते हैं। भाई यू के डी कमजोर क्यों नजर आ रही है Uttarakhand में? आपने Uttarakhand बनाया, इतना बलिदान दिया, कमजोर क्यों?
कहते हैं ना कि बड़ी मछली जो है छोटी मछली को जो है पनपने नहीं देती। हम यू के डी जब शुरू में आए थे तो हमने जो है सात सीटों से हम विजय होकर के आए थे, लेकिन जब ये राष्ट्रीय पार्टियों ने जो है उनको उनके इधर खींच उधर खींच का कार्यक्रम किया और फूट डालो राज की जो इनकी शुरू से ही जो नीति है वो उन्होंने इसके अंदर किया और वो उसका परिणाम हुआ। और उसके बाद जो हम बीजेपी को जो है बीजेपी ने और कांग्रेस ने, ये दोनों दलों ने जो है उसको तोड़ने का काम किया। और जब ये कुछ कमज़ोर होने के बाद जब ये एहसास हो गया कि वा, वाकई ये लोग जो है विकास के लिए कुछ नहीं करेंगे, Uttarakhand के लिए कुछ नहीं करेंगे, तो Uttarakhand के जो पुनः जो है मिशन न्यू Uttarakhand के नाम से Uttarakhand बनाओ और Uttarakhand बचाओ, इस मूवमेंट के साथ जो है Uttarakhand क्रांति दल फिर से मैदान में आ गई है।
आम आदमी पार्टी भी आपके बगल में बैठी है, चुपचाप सेंध मार रही है आपके वोट पे कहीं ना कहीं।
आम आदमी आम आदमी पार्टी का यहाँ पे कोई जनाधार नहीं है। आम आदमी पार्टी सिर्फ अभी रिसर्च में है, इनका कोई जनाधार नहीं है यहाँ पे। ये सिर्फ दिल्ली में हो सकते हैं, Uttarakhand में बहुत मुश्किलों से चढ़ाई चढ़नी पड़ती है।
तो आपका कंपटीशन है किससे?
हमारा कंपटीशन किसी से नहीं है, ये हमारे कंपटीशन के करीब तो पहुंच ही नहीं सकते।
कौन?
कोई भी राष्ट्रीय पार्टी अगर देखा जाए तो हमारे कंपटीशन से ये बहुत दूर हैं। हमारे जो एजेंडे हैं Uttarakhand के लिए, जो हमारी सोच है Uttarakhand के लिए, इनके पास नहीं है। ये इन्हें सिर्फ जो है कुर्सी की, इनको कुर्सी चाहिए बस, और इनका कोई बड़ा मुद्दा नहीं है।
चलिए, Kissa ही कुर्सी का है जी, ये किस्सा ही कुर्सी का है, प्रोग्राम का नाम ही Kissa Kursi ka. आपको तो कंपटीशन ही नहीं मान रहे हो और दो पार्टियों को बोल रहे हैं इन्होंने हमारे खींचातानी में हमारे लोग ले गए। हाँ जी, इनके लोग वापस करो।
नहीं, हम तो किसी के लोग नहीं ले गए, तो भाजपा का नीति है, भाजपा लोगों को उठा करके ले जाती है और हमारे जीते हुए विधायकों को तोड़ करके सरकार बनाने का जो काम कुकृत्य भारतीय जनता पार्टी ने किया था, उसका जवाब हाई कोर्ट के द्वारा आ, इन्होंने वापस कर दिया।
दो वापस भी कर दिए इन्होंने।
उन्होंने देख लिया उनका रीति रिवाज क्या है, वहाँ पर क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, उन्होंने देख लिया वहाँ। और अभी दो नहीं, अभी तो दस बारह और आएंगे, क्योंकि वो वहाँ पर अपने आप को एडजस्ट नहीं।
चलिए सुन लीजिए जी, दस बारह की बातचीत चल रही है, दो गए, दस बारह और आने वाले हैं। क्यों तोड़फोड़ करते हो भैया?
देखो, आपको मैं बताऊं, इनके जो पार्टी के जो नेता हैं और मुख्यमंत्री का चेहरा बने हुए हैं, कांग्रेस का नाश मार के आ गए पंजाब में, अब Uttarakhand में नाश मारने के लिए तैयार बैठे हैं। हरीश राव हरीश रावत जी की हालत यह है, वो अभी हरिद्वार में मैं गया था, वो बोल रहे कि उनका लड़का लड़की लड़ रहे हैं कि मैं तू कहाँ से लड़ेगी, मैं कहाँ से लड़ूंगा। बीबी के लिए अलग तैयारी कर रहे हैं, अपने आसपास के लिए जो चेले हैं उनके लिए, मतलब उनके पास सौ आदमी ऐसे हैं कि हमको टिकट दे दो सत्तर सत्तर विधानसभाओं में। अब वो वापस लड़ाए, औरों के लिए तो जगह ही नहीं है। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, हरीश रावत जी का जो आज एक टैग बन गया है कि ये क्या कहते हैं, उजाड़ जो बल्द कहते हैं जिसे, तो वो वाली हालत बन गई है कि प्रदेश में उनकी कहीं पे कोई नहीं सुन रहा है, जो मर्जी हो रहा है। प्रीतम सिंह जी जो नेता प्रतिपक्ष हैं उनकी नहीं चल रही है, अपने गणेश गोदियाल जी बिना हरीश रावत जी के पूछे वो काम नहीं करते हैं, वो प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं। हरीश रावत जी बोलते हैं मुझे मुख्यमंत्री बनाओ, वो खुद बोल रहे हैं। मेरे को नहीं लगता है कि उनके वो भी यशपाल आर्य जी को भी तब उन्होंने वो लेके गए कि तुमको मुख्यमंत्री बना देंगे।
अच्छा, ये हरक सिंह जी क्या कर रहे हैं आजकल?
हरक सिंह जी बीजेपी में है, उनको कोई दिक्कत ही नहीं है,
अच्छा, वो तो बोल रहे हैं मैं बड़े भाई से माफी मांगता हूँ, मुझे कुछ भी कह सकते हैं वो, कोई भी इस तरह के बयानबाजी उनके, मतलब तरीका क्या है? बीजेपी को धमका रहे हैं या उधर सहला रहे हैं?
वो तो बड़ों का सम्मान है। मेरे मेरे साथ बड़े भाई राजपाल खुराना जी बैठे, मैं उनका सम्मान करता हूँ। राजीव नेगी जी बैठे हैं, मोहन असवाल जी बैठे हैं, मेरे बड़े
ये लास्ट मौके पे जो सम्मान होते हैं ना, ये जनता को समझ में नहीं आते कई बारी। हाँ जी, ये सम्मान।
एक, एक इन्होंने, हमारे भाई ने भी कहा, हरीश रावत जी के ऊपर कटाक्ष किया है और इन्होंने कहा कि हरीश रावत जी ने पंजाब का सत्यानाश कर दिया। आप इस बात को कोट करिएगा कि पंजाब में हरीश रावत जी ने एक दलित को मुख्यमंत्री बनाया है। दलित को मुख्यमंत्री बनाना अगर किसी प्रदेश का सत्यानाश होता है तो इससे बड़ा सवाल कुछ नहीं हो सकता।
एक एक सैनिक एक एक सैनिक को एक सैनिक
और इस सवाल को मैं छोड़ करके आपके लिए जा रहा हूँ।
चलिए, मैं हमारे बीच में आम आदमी पार्टी जो अपना काम गिना नहीं रही है, पर मैं गिना देता हूँ।
को मुख्यमंत्री
ये एक छोटा सा एन जी ओ चलाते हैं यहाँ पर, और जो बहुत ही बढ़िया। आप अपने एन जी ओ के बारे में थोड़ा सा बताएं। बोलते हैं ना कि मेरे मतलब मेरी माता जी मुझे बोलती थी वो को, को, कोदो की तरह खड़ा नहीं रहना है, झुक के रहना है, तो वो वाला इन्होंने परिचय दिया है आज अपना, वरना इसको इनकैश कर सकते थे अभी। जी बताएं थोड़ा सा उस एन जी ओ के।
देखिए, यहाँ से ही बिल्कुल लगा हुआ ही मायाकुंड में हमारा एक उड़ान के नाम से संस्था है, जो एक निःशुल्क स्कूल है गरीब बच्चों के लिए, जहाँ पर कि अखबारों की रद्दी से और आम जन के एक रुपये रोजाना के सहयोग से वो स्कूल संचालित होता है। और ये जो विद्यालय हमारा है उड़ान, ये Uttarakhand का पहला गढ़वाली कुमाऊनी जौनसारी सिखाने वाला प्री प्राइमरी विद्यालय भी है, जहाँ पर कि Uttarakhand की जो लोक भाषा है, जो अभी तक पूरे प्रदेश में कहीं पर भी नहीं पढ़ाई जाती थी, वहाँ पर वो पढ़ाई जाती है। उसके साथ साथ हमने Uttarakhand की वर्णमाला भी यहाँ पर बच्चों को दिखाई जाती है। और अरसा आसा करीब हमारे पास पैंतालीस स्टूडेंट इस वक्त <clears throat> जो थे अभी, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से विद्यालय बंद चल रहा था पर विद्यालय नहीं खुल पा रहा है, लेकिन चालीस से पचास बच्चों को लगातार हम हर वर्ष शिक्षा देते हुए आ रहे हैं।
कितने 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 स्टूडेंट हैं उसमें?
और वो क्रम हमारा अब कोविड का जो गाइडलाइन के बाद।
चलिए, बहुत बहुत बधाई आपको, इतने अच्छे काम। सभी लोग ताली बधाई, ताली तो बनती है इनके लिए, बनती है इनके लिए तालियां। हाँ जी, आप बताएं।
आ, मैं भारतीय जनता पार्टी के माननीय प्रतिनिधि से ये पूछना चाहती हूँ कि उनके भाजपा के विधायक पिछले तीन टर्म से यहाँ पर हैं, वो उनकी उपलब्धियां गिनाने के बजाय दूसरे दल के जो हमारे प्रतिनिधि हैं, जो हमारे नेता हैं, उन्हीं की बुराइयां उनको कोसने का ही काम कर रहे हैं। क्या उसी के नाम पे वोट मांगेंगे ये? ये अपने कार्य दिखा करके वोट क्यों नहीं मांगते हैं? और जहां पर ये कहते हैं कि हम महिलाओं के बड़े पक्षधर हैं, अभी ऋषिकेश की हाल की घटना है, कृष्णा नगर कॉलोनी के निगम वाले मुद्दे पर कुछ महिलाएं धरने पर बैठी थी, वहां इनके एक पदाधिकारी ने महिलाओं को डंडे से मारने का काम किया। तो बातें तो ये बड़ी बड़ी करते हैं कि जी महिलाओं के बड़े पक्षधर हैं, तो उस पर क्या कहेंगे ये?
सुन लिया जी आपने, महिलाओं को डंडे से मारने का काम किया, कृष्णा नगर के लोग आपको वोट तक नहीं देते हैं, क्या मसला क्या है ये? आप लोग उनका ध्यान। हाँ जी,
जिस जिस आप मे, मेरे संज्ञान में नहीं है, मगर दीदी जो बोल रही हैं, अगर ऐसा कुछ है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। हम कोई उसका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता गलत कर रहा है तो हम उसका कोई सपोर्ट करने के लिए थोड़ा बैठे हैं। वो इंसान की प्रवृत्ति होती है, इंसान की प्रवृत्ति कब बदल जाए, हम बोल उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। और दीदी मेरे को बताएं, मैं मुकदमा लिखवाने जाऊंगा उसके खिलाफ, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं मैं चलूंगा आपके साथ, अगर अगर उस, उसकी गलती होगी मैं आपके साथ खड़ा मिलूंगा। आप कल कल मेरे को आप बताना। एक एक बात ये दीदी बोल रही है कि वो अभी अभी तक जो हम गिना रहे थे, थोड़ा सा आपने लेट कर दिया आधा घंटा, वरना तो जो चीज हमने पहले बोली है वो आपके संज्ञान में आ जाती। जो जो यहाँ पे काम हुए उनकी भी चर्चाएं हुई है। अभी डिबेट का हिस्सा अभी डिबेट का हिस्सा बदल गया था तो हमने उस हिसाब से बात करी है।
चलिए चलिए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ जी,
मैं मैं ये कह रहा हूँ कि ये बहुत बढ़िया तरीका है, ये बहुत बढ़िया तरीका है कि जब कोई जब कोई अपराध हो जाए तो उसमें ये कह दिया जाए कि मेरे संज्ञान में मामला नहीं है और अब मेरे संज्ञान में आया तो मैं तुरंत उसके ऊपर जो है कार्रवाई हम करेंगे। तो अभी तक क्या इनके सारे जनप्रतिनिधि सोए हुए थे?
चलिए आपको, हाँ जी, इनका कहना है कि आपके जनप्रतिनिधि सो रखे थे क्या? हाँ जी, आप आप कोई प्रश्न करना चाहेंगी? हाँ जी, बीजेपी से सवाल है।
मेरा सवाल बीजेपी से ही है।
हाँ जी, सुन लीजिए।
मैं चाहती हूँ कि महिलाओं के लिए आप कह रहे हैं क्राइम में करा, ये करा, मैं सोच रही हूँ, ये पूछना चाह रही हूँ कि महंगाई के उसमें क्या करा आपने? किचन में आपने इतना तेल महंगा कर दिया है, गैस महंगी कर दी है, उसका क्या जवाब है आपके पास?
आप आम आम जनता, आम आम महिला का घर से रसोई रसोई से ही पूरा सब कुछ चलता है। रसोई उनकी महंगी कर दी है आपने, और रसोई महंगी है तो सब कुछ महंगा है।
आप आप ये बताइए जो आ, आ, आप ये बताइए जो बारह रुपए डीजल में और सात रुपए पेट्रोल में कम हुआ, ये भी तो कम हुआ, इसकी भी तो
रसोई रसोई की बात करिए, मैं रसोई
ये ये इसका पूरा असर रसोई पे भी पड़ता है। अगर आप ट्रांसपोर्ट की बात करें, ट्रांसपोर्ट के माध्यम से ही इसका यूज होता है, इसका यूज होता है। और अभी इतने इतने टाइम से कोविड के कंटिन्यू
देखिए देखिए इनका, हाँ जी, जोर से बोलिए।
भाई साहब, कांग्रेस के दो हज़ार सोलह में कांग्रेस के समय में साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर था, आज साढ़े नौ सौ रुपए का है।
दो हज़ार सोलह में दो हज़ार सोलह के अंदर साढ़े चार सौ का,
और और देख कितना है।
छह साल का अभी छह साल में परिवर्तन हुआ, दुगना भाव हो चुका उसका। क्या दुगना के लिए भाव के लिए कोई है जो पैंसठ साल में नहीं हुआ दुगना, आज की डेट में दुगना हो चुका है, उसके क्या जवाब है आप लोगों के पास?
हाँ,
अच्छा, आपने वोट किसको दिया था?
बीजेपी को दिया।
दिया तो हमने बीजेपी को ही दिया, हमने कोई दिक्कत नहीं है।
ये देखिए ये देखिए, ये कह रहे हैं कांग्रेस के टाइम पे साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर था, आज साढ़े नौ सौ रुपए का सिलेंडर है, पर वोट इन्होंने आपको ही दिया था। आप बताइए अब ये कहाँ जाएं?
आप आप आपके आपको जो सिलेंडर है, सिलेंडर सिलेंडर में सब्सिडी भी तो मिल रही है, जो सब जो सबसे आपको सब्सिडी भी मिली है। दूसरा, आज जो जो चीज पेट्रोल, चाहे पेट्रोल की हो चाहे डीजल की हो, जो पेट्रोल डीजल की है जो कम हुए है रेट, उसकी चर्चा भी तो होनी चाहिए। अगर जो चीज कम हुई है उसकी चर्चा क्यों नहीं हो रही है? ठीक है, कुछ कुछ चीज आपको लग रहा होगा ये महंगा है, मगर यह है कि जो काम बारह रुपए अगर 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 पेट्रोल में पचास पैसे पेट्रोल में बढ़ जाते हैं तो पुतले फूंक दिए जाते हैं, और वहीं पे बारह रुपए डीजल में कम हुए हैं, वहां पे आप उसकी चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है, उसके लिए आप धन्यवाद देने के लिए तैयार नहीं है।
अच्छा चलिए, मैं मैं चर्चा कर देता हूँ। आप बोलते हो चर्चा नहीं हुई। अच्छा एक चीज, अच्छा ये आपको धन्यवाद चाहिए, आपने आप आपने सौ रुपए डीजल पहुंचा दिया, एक सौ बारह रुपए तक पेट्रोल ले गए और सात रुपए कम करके आपको धन्यवाद भी चाहिए।
आपको आप
गजब है भैया, गजब है।
आप यहीं पे जितने लोग खड़े हैं, आप एक छोटी सी बात बताइए, आज से पहले आपको अगर दिल्ली या देहरादून जाना पड़ता था, देहरादून जाने के लिए चार घंटे लगते थे, आज आधे घंटे में पहुंच जाते हो। ये चर्चा क्यों नहीं हो रही है? यही यहीं पे अगर आपको दिल्ली जाना है, दिल्ली जाने के लिए आपको पूरा दिन लगता था, एक्सीडेंट होते थे, आज तीन घंटे में दिल्ली पहुंच रहे हैं। ये भी तो सुविधा आप गिनाइए गिनाइए ना।
जवाब मैं देता हूँ।
जी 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 जी, एक मिनट एक मिनट, हाँ जी,
सर मेरे एक सवाल है कि आपने रोजगार के क्षेत्र में क्या काम किया है? सर आप बताइए।
रोजगार और भी और बताइए।
सर क्या हमें रोजगार के लिए सिर्फ इलेक्शन का सहारा लेना पड़ेगा? जब इलेक्शन होंगे तभी सरकारी भर्तियां आएंगी क्या?
जब इलेक्शन होता है तो वादे उसी टाइम पे आपके आते हैं कि हमने ये किया, रोजगार देखो, ये देखो आप, ये रोजगार मांग रहा है, आप इन्हें पेट्रोल गिना रहे हो, रोड गिना रहे हो,
सर आपने नौजवानों के लिए क्या किया है ये बताइए आप। सर जो आपने वादा किया दो करोड़ प्रतिवर्ष रोजगार का, उसका क्या हुआ सर?
क्या हुआ उसका? सत्ता पक्ष से सवाल तो होंगे।
आ, आज माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा जो अपने क्षेत्र के लोग हैं उनका अस्सी परसेंट स्थानीय लोगों के लिए रोजगार की उन्होंने घोषणा करी है, तो ये माननीय मुख्यमंत्री द्वारा स्थानीय युवाओं के लिए करी है। आज हमारे जितनी यहाँ संस्थाएं हैं, पहले स्थानीय युवाओं को वहाँ पूछा जाता है। और आज की मैं बगल में हमारे भाई जी बैठे हैं, इनके टाइम पे रोजगार के टाइम पे करप्शन होता था।
अरे भाई जी भाई जी बोल के तो आप दोनों ने प्रदेश को आधा आधे में बांटा है। हाँ जी आइए।
देखिए, ऋषिकेश विधानसभा में जितने भी युवा यहाँ बेरोजगार हैं, उनके बदले एक व्यक्ति को तीन बार रोजगार मिला। वो पहले मिला उपनल में, फिर एम्स में और फिर मिला मुख्यमंत्री के सलाहकार के रूप में, जो कि माननीय विधानसभा जी के सुपुत्र हैं। बाकी तो उनको कोई बेरोजगार दिखता नहीं ऋषिकेश विधानसभा में, उनको दिखता कि
बेरोजगारी दर जीरो हो गया उनके घर से। हाँ जीरो। हाँ जी, रोजगार मिला? नहीं मिला। हाँ जी, हाँ जी,
सर मेरा यूकेडी से एक सवाल है।
सर मेरे एक सवाल है।
यूकेडी से। हाँ जी,
आ, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप जीत जाते हैं तो क्या संभावना है कि आप किसी दूसरी पार्टी में जाके नहीं मिलेंगे, क्योंकि पुराना तो यही होता है अभी तक, तो आपको वोट क्यों दें?
अरे तो फिर वो बोल देंगे मुझे खींच लिया। हाँ जी, आप जीत जाते हो तो दूसरी पार्टी में नहीं मिलोगे, इसकी गारंटी क्या है?
देखिए, यूकेडी पहले ही इस गलती को कर चुकी है और जो गलती एक बार की जाती है उसकी पुनरावृत्ति करना मतलब एक मूर्खता है। मैं नहीं समझता कि ऐसी गलती हम दोबारा करेंगे।
चलिए, ये कह रहे हैं हम ऐसी गलती दोबारा, माफी मांग ली इन्होंने गलती। हाँ जी, आम आदमी पार्टी से। हाँ जी, आम
भाई साहब आपका बस छोटा सा क्वेश्चन ये है, आपको दिल्ली में भी बिजली फ्री दिखी थी, ठीक है, Uttarakhand में भी बिजली फ्री दिखी, इसके अलावा कोई मुद्दे नहीं है भाई? कोई मुद्दा भी तो होना चाहिए ना। पानी कराना आपने, सिर्फ हम लोग क्या बिजली और पानी पे अटके हुए हैं भाई? हम सारे रोजगार बेरोजगार, आपने एक भी किसी भी अपने उसमें बोला हो स्टेटमेंट में कि हम रोजगार देंगे।
पांच हजार रुपए भी बोला उन्होंने, पांच हजार रुपए
सर पाँच हजार रुपए में क्या जिंदगी कट जाएगी? एक महीने में पाँच हजार में क्या कर लेंगे हम?
हाँ जी,
ये तो इसका जवाब दीजिए आप।
हाँ जी, फ्री बिजली, फ्री पानी, पांच हजार रुपए, आपसे सवाल।
देखिए, पहली बात पहली बात तो मैं अपने मित्र को इतना कहना चाहता हूं, देखिए फ्री नहीं है। Uttarakhand के अंदर बिजली और पानी का उत्पादन होता है, इसलिए Uttarakhand की जनता का हक बनता है कि उनको Uttarakhand के अंदर बिजली और पानी जो है कम दरों पर मिले, उनको सब्सिडी मिले, ठीक है ना। आपके घर का बिजली का बिल दो महीने का आता है, मैं चाहता हूँ एक महीने का आए, तो क्या गलत है? आप मुझे बताइए। आपका दो महीने का बिजली का बिल मैं कहता हूँ कि एक महीने का आना चाहिए, क्यों नहीं आता एक महीने का? सब्सिडी का कार्ड इसलिए बांटना पड़ रहा है कि पिछली दो पिछले पिछली दो सरकारों ने, भाजपा और कांग्रेस ने जो वादे किए उन वादों पे लोगों का विश्वास उठ चुका है। तो विश्वास दिलाने के लिए हम गारंटी तो लिख के दे रहे हैं कि आप विश्वास, क्योंकि दो करोड़ रोजगार आया नहीं, पंद्रह लाख रुपए आया नहीं, तो लोगों का विश्वास हट गया।
अच्छा अच्छा अच्छा, एक बार बताइए, आपने दिल्ली में सात साल में कितने रोजगार दिए? आप यहाँ पर रोजगार की बात कर रहे हो, सात साल में कितने दिए आप?
दिल्ली के अंदर देखिए, सबसे पहले तो शिक्षा विभाग में पच्चीस हजार से ज्यादा वैकेंसी निकली, रोजगार ही दिए, रोजगार ही दिए गए।
वैकेंसी नहीं, रोजगार कितने दिए साहब? नहीं दिए। आर टी आई नहीं पढ़ी आपने, आपने नहीं पढ़ी। दो हजार से कम रोजगार है आपके सात सालों में, दो हजार से कम रोजगार, और यहाँ आपने छह महीने में गारंटी दे दी कितने? डेढ़ लाख, डेढ़ लाख। ये क्या है, क्या है भैया?
देखिए, सत्ता पक्ष कह रहा है कि रोजगार, इनके ऊपर जो सवाल हुए हैं रोजगार के ऊपर, इन्होंने कहा हमने स्थानीय तौर पर रोजगार पैदा किए हैं। एक बहुत बड़ा संस्थान एम्स ऋषिकेश में खुला हुआ है। एन डी तिवारी जी की गवर्नमेंट थी Uttarakhand में जब ये संस्थान खुला था, और उस वक्त हमने ये तय किया था कि सत्तर परसेंट Uttarakhand के नौकर रोजगार लोगों को रोजगार देंगे और तीस परसेंट हम बाहरी लोगों को रोजगार देंगे। आज बिल्कुल उल्टा है, तीस परसेंट भी Uttarakhand के और ऋषिकेश विधानसभा क्षेत्र के लोग वहां पर नहीं है, और जिनको भी रोजगार मिल रहा है उनसे पहले मोटी रकम ली जाती है, ग्यारह महीने का एग्रीमेंट होता है और ग्यारह महीने के बाद रोजगार की गारंटी नहीं होती है। दूसरा, अभी पंद्रह दिन तक लोकल ट्रक ट्रांसपोर्टरों की हड़ताल चलती रही, सिर्फ इस बात के लिए कि जो रेलवे का काम है वो पहले ये तय हुआ था कि Uttarakhand के लोकल ट्रांसपोर्टरों को लोकल में यहाँ पर रोजगार मिलेगा, उनको ट्रांसपोर्ट का काम दिया जाएगा, और आज हालत ये है कि वो सारा ट्रांसपोर्ट बाहर के व्यवसायी कर रहे हैं, ऋषिकेश का या Uttarakhand के व्यवसायियों को वो काम भी नहीं मिल रहा है।
अच्छा एक अच्छा एक चीज बताइए, आम आदमी पार्टी को कितना सीरियसली लेते?
आम आदमी पार्टी को अब मैं तो अभी कुछ नहीं कह सकता हूं, क्योंकि अब ये दिल्ली की हवा चली है, अब ये दिल्ली की हवा, Uttarakhand में तो बहुत ठंड पड़ती है साहब, दिल्ली में उतनी ठंड है नहीं, अब Uttarakhand में ये इस हवा को झेल पाएंगे नहीं झेल पाएंगे ये तो समय बताएगा।
चलिए, यूकेडी के मुद्दे मुद्दे रह गए हैं आपके, आप अपने मुद्दों पे, आपके मुद्दे, आपके ऊपर कोई दाग नहीं है आज तक, ये बहुत बड़ी बात। यूकेडी के बस सिर्फ आपके विधायक चले गए, इसके अलावा आप पे कोई दाग नहीं।
हमारे घोषणा नहीं है, हम संकल्प पत्र लेके चलते हैं। संकल्प पत्र है, घोषणाएं घोषणाओं में चली जाती है और संकल्प पत्र का कोई विकल्प नहीं होता। तो हमारे ये हमारा पहले भू कानून, हम ये चाहते हैं कि जो पर्वतीय इलाके हैं, पर्वतीय क्षेत्र में लोग पचास गज जमीन खरीद कर और जो उसको दो दो बीघा तक कब्जा कर रहे हैं, क्योंकि जैसे कि आपको मालूम है कि सत्तर परसेंट हमारा भूभाग जो वन भूभाग है और तीस परसेंट हमारे पास जो है उसमें हमारी सड़कें भी हैं, आवास भी हैं, फैक्ट्रियां भी हैं, तमाम तीस परसेंट ज़मीन हम हम उसका जो है उपयोग करते हैं। और आज जब बाहर के लोग इस प्रकार से वो कम ज़मीन खरीद करके जो वन वन विभाग की जो जगह है उसको अतिक्रमण का काम कर रहे हैं, तो हमारा ये पहला ही मुद्दा है कि इस पर जो है भू अधिनियम जो है इस पर लागू हो और जो परिसीमन है वो परिसीमन जो है क्षेत्र के आधार पर हो, क्योंकि परिसीमन।
परिसीमन क्षेत्र के आधार पर हो। हाँ जी, अरे रुक जाइए, सुनिए, ये देखिए, ये जो है ना, ये एक एक मिनट एक मिनट, ये जो भाई है ना, इसका दर्द है, ये इसको एक इसको मौका, भाई को मौका मिला है कि तुमसे सीधा सवाल करने का, वरना क्या हुआ, तुम नेताओं ने हमेशा गेट के बाहर वेट वेटिंग एरिया में बैठाया।
दर्द नहीं भाई साहब, हकीकत बात बता रहा हूँ।
आज आज हाँ देखा, ये ऐसा
भाई साहब मिलते ही नहीं फिर नेता लोग कहाँ मिलते हैं? अगर नेता नेताजी अंदर भी हैं तो कहते हैं कि अभी नहीं, एक घंटे बाद में, फिर दो घंटे बाद में, लंच के बाद, तब तक वो बेचारा व्यक्ति वहां से चला ही जा हर तक का जो है।
देखिए देखिए, ये मौका इसको मिला, छोड़ेगा नहीं भाई।
ये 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 हो रहा भाई साहब। कितने लड़के कितने लड़के जो ऋषिकेश में लड़कियां बेचारी एम ए एम ए हैं, पी एच डी हैं, बी एड हैं, लेकिन वो एजुके उनके पास एजुकेशन तो है लेकिन रोजगार नहीं है। अगर रोजगार कहीं प्राइवेट में है तो पेट्रोल इतना महंगा हो गया, मान लीजिए मैं अभी हरिद्वार जान लगूँ तो जो हो क्या उनका हो जाएगा इतने आठ दस हजार रुपए में उनका खाने पीने का या उनका पेट्रोल का निकल जाएगा सब। सारी चीजें इतनी महंगी हो रही है, कहाँ से कहाँ से जो प्रदेश तरक्की कर जाएगा?
बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी।
जब नव नवयुवक जो बेरोजगार घूमेंगे इस देश में तो कहाँ से उनके सपने पूरे हो जाएंगे?
अच्छा अच्छा अच्छा, मोबाइल है आपके पास?
हाँ भाई से मोबाइल है।
मोबाइल है?
हाँ,
आप अपना इंटरव्यू कितने लोगों को भेजोगे? देखो मैंने कितने लोगों को,
अरे ये ये पूरी जनता देख रही है। आप आप जो इस चैनल के माध्यम से पूरी जनता को भेजिए।
अब मैं मैं इसलिए कह रहा हूं, मैं इसलिए कह रहा हूं, आज आप एक व्यक्ति को सिंगल एक एक वोट ना समझें। इसके मोबाइल में जितने कॉन्टैक्ट्स हैं ना, वो सारे वोटर हैं, ठीक है। आज आज जो चुनाव लड़ा जाना है ना, वो सोशल मीडिया पर लड़ा जाएगा। भूल जाओ, भूल जाओ दो हज़ार भूल जाओ दो हज़ार सत्रह, वो दो हज़ार सत्रह की जनता नहीं है ये, ये दो हज़ार सत्रह। आपसे सवाल है इनका, सत्ता पक्ष से सवाल पूछा जा रहा है, उनको तो उन्होंने पहले घेर लिया। जी
कौन से वाला महंगाई, कौन क्या
देखो, उनका उनका महंगाई के ऊपर सवाल है। वो बोलते हैं कि अगर हरिद्वार में दस हजार रुपए की नौकरी मिलेगी, सौ रुपए लीटर तेल है, क्या दस हजार रुपए में पूरा हो जाएगा? रोजगार यहाँ होना चाहिए था। समझ रहे हो? पूछिए, पूछ पूछ बता।
जो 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 आप महंगा महंगाई वाला मुद्दा बोल रहे हैं, मैंने उसी मुद्दे में बात करी है आपसे। जो
हाँ जी, बस बस जवाब।
बाद में लड़ना।
जो, जो आप महंगाई का मुद्दा बोल रहे हैं, जो अभी पेट्रोल और डीजल के रेट के दाम कम हुए हैं, वो महंगाई का तो एक हिस्सा है कि जो आपको एक रिलीफ मिला है कि पेट्रोल के और डीजल के दाम कम हुए हैं। दूसरी आपकी बात रही कि आप वहां पे काम करने जाते हैं, आप एक छोटी सी बात बताइए, अगर आप यहाँ के स्थानीय निवासी हैं, मैं आपको बता रहा हूं, अगर मेरे को ऋषिकेश से हरिद्वार जाना होता था, मेरे को चार घंटे लगते थे, जाम में फंसा रहता था। आज आप दस मिनट के अंदर, दस से पंद्रह मिनट के अंदर, दस से पंद्रह मिनट के अंदर आप वहां पे वहां वहां पहुंच सकते हैं। आपका समय, आपका जो समय समय बच रहा है, ये ये भी तो आप देखेंगे। ये इस इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे आप।
वो आपको आपसे सवाल करना चाह रही है। हाँ जी, मैं जल्दी जल्दी प्रोग्राम भी खत्म करना है मुझे।
ये बार बार जो है ये दिल्ली हाईवे की बात कर रहे हैं, तो उसका जो टोल टैक्स जो लगाया गया है, पहले भी सड़कें बनती थी जनता के पैसे से बनती हैं, उस पर फिर जनता उनके रख रखाव के भी पैसे दे रही है, पहले भी लगते थे क्या टोल टैक्स, उसका जिक्र क्यों नहीं कर रहे हैं ये?
जी,
वो करना चाहिए ना इनको। और आज बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, मैं कई जो बीटेक वाले हैं, एमएड बीएड वाली लड़कियां हैं, वो पाँच पाँच हजार की नौकरी कर रही हैं, ये तो दस बारह हजार बोल रहे हैं।
टोल टैक्स का जिक्र क्यों नहीं कर... देखिए,
बेरोजगारी के लिए क्या कर रहे हैं?
बहुत
Uttarakhand फ्री नहीं मांग रहा, Uttarakhand रोजगार मांग रहा है इस टाइम।
Uttarakhand फ्री कुछ नहीं मांग रहा है, Uttarakhand रोजगार मांग रहा है। रोजगार आपने दिया नहीं, फ्री का वादा उन्होंने कर दिया, डेढ़ लाख नौकरियां, उसके बाद मना कर देंगे छह महीने बाद, अभी मैं समझ नहीं पाया हूं, ऐसा कुछ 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 होता रहेगा। ये ये दर्द दिख रहा है, ये दिख रहा है। चलिए, और किसी का कोई फटाफट कोई छोटे छोटे सवाल हो किसी के तो मैं फटाफट ले लेता हूँ ए, एक मिनट में। हाँ जी, आपके सवाल। हाँ जी,
सर मेरे बीजेपी से एक सवाल है कि ऐसा कुछ दिनों में ऐसा क्या हुआ कि आपको तेल के रेट एकदम कम करने पड़े, ऐसा क्या हुआ?
हाँ जी। ऐसा क्या हुआ कि ऐसा क्या हुआ कि आपको तेल के रेट कम करने पड़े? पहले क्यों नहीं कम किए, पहले क्यों बढ़ाए आपने, पहले बढ़ाए फिर कम किए, ये दिमाग से खेलते हो क्या आप?
देखो एक चीज है, कभी कभार माइंड सेट हो जाता है कि मेरे को आलोचना करनी है तो आलोचना ही करनी है। अगर तेल के रेट कम करे, कि क्यों कम करे, तेल के रेट बढ़े हुए हैं तो तेल के रेट बढ़े हुए हैं, अरे कम हुए हैं, इसको एक्सेप्ट तो करो। हाँ कम हुए हैं भैया, आपकी सुविधा के लिए कम करे हैं। हो हो सकता है कि कोई तेल के तेल के रेट ज्यादा हो।
चलिए,
दूसरा दू, दू, दू,
पर मैं आपको याद दिला दूं, याद दिला दूं, आप ही की सरकार में चूड़ियां भी भेजी गई थी, ठीक है, मोटरसाइकिल को रिक्शे के ऊपर भी रखा गया था, तेल के ऊपर ही बात करेंगे, रसोई गैस को भी, सिलेंडर को भी कंधे में लेके घूमे थे। अगर उस टाइम पे वो वो लोग कह रहे थे कि हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो आप उस दिन बोल रहे थे कि नहीं इनके कंट्रोल में, आपके मोदी जी भी, योगी जी भी, आपके इधर के तीन मुख्यमंत्री भी, सब बोलते थे उस टाइम पे।
उस समय उस समय ये भी बताइए कि डेली अखबार में एक न्यूज आती थी, हजारों करोड़ों करोड़, करोड़ का घोटाला हो गया, आज विजय माल्या ने इतना लूट लिया, आज
ये माल्या तो इनकी सरकार में भागा।
बा, बात भागने की एक घोटाला आपके टाइम पे करा है। आप किसी से पूछोगे हजारों करोड़ का घोटाला आपके आपके नेताओं को आपके नेताओं को सुविधा देते थे ये लोग, आपके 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 नेताओं को सुविधा देते थे।
चलिए चलिए ये
प्रमुख विपक्षी पार्टी को आपने
चलिए, अब ऐसा है, अपने अपने मुद्दे अपने मुद्दे इसी प्रकार से उठाते रहिए। आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? हाँ जी बताएं।
भाई जी, सत्ता से सवाल नहीं करेगा तो कैसे करेगा?
सत्ता से सत्ता से सवाल बनते हैं। हाँ जी जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी। अभी आए लास्ट में।
मे, मेरा यू के डी से आ, ये आ, सवाल है कि सत्ता में सत्ता में आने के बाद आपके क्या मुख्य उद्देश्य रहेंगे?
मुख्य उद्देश्य उन्होंने बता दिए, अभी बता दिए उन्होंने मुख्य उद्देश्य।
आपने अपने उसमें शिक्षा शिक्षा मुफ्त शिक्षा मुफ्त शिक्षा का और आ, मुफ्त चिकित्सा का आपने रखा है।
आपको हाँ जी उन्होंने मुद्दे बता दिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, उसमें देखे सारे मुद्दे बता दिए गए हैं। चलिए आप लोग आप लोगों के सवाल जवाब इसी तरह से सीधे पूछते रहिए, हम लोग इसी तरह का प्रोग्राम आपके क्षेत्र में करते रहेंगे। आ नहीं, आपको सत्ताधारी को सत, सवाल तो सत्ताधारी से ही होंगे ना। नहीं नहीं, समय आपको समय आपको पूरा दिया सत्ता, क्योंकि देखो तो चलिए आज कौन सवाल पूछना चाहता है? नहीं चलिए चलिए पहले। अच्छा, मेरा मेरा सभी जगह एक चीज होता है कि दे, देश बड़ा की दल, तो भारत माता की, मां गंगा की। News World India में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग सब्सक्राइब करें, अपने अपने विचार आगे भेजें, सभी लोगों को भेजें और इन लोगों को जरूर भेजें। आप घोषणाओं की याद आपको अब आई, कॉलेज आपको अब दिखा, स्कूल अब अब दिख रहे हैं, क्यों लास्ट में क्यों?
आप खाली भगवा कपड़े पहनने से हिंदू नहीं बनोगे, मेरे से बड़े हिंदू आप नहीं हो सकते। नहीं, मैं सब मैं आपसे बड़ा हिंदू हूँ, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ, आप इस हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बना के दिखाइए, हम आपके साथ खड़े हैं। इस देश में राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, भाजपा ने नहीं बनाया, इसका ध्यान रखिएगा आप बात को।
नॉलेज पूरी रखें। एक तो ये फेसबुक और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जो हमारे नेता पढ़ाई कर लेते हैं ना, इससे बड़ी दिक्कत पैदा हो गई।
सर, क्या हमें रोजगार के लिए सिर्फ इलेक्शन का सहारा लेना पड़ेगा? जब इलेक्शन होंगे तभी सरकारी भर्ती आएंगी।
फ्री बिजली, फ्री पानी, पांच हजार रुपए। अगर हरिद्वार में दस हजार रुपए की नौकरी मिलेगी, सौ रुपए लीटर तेल है, क्या दस हजार रुपए में पूरा हो जाएगा? ये ये दर्द दिख रहा है। आप ही की सरकार में चूड़ियां भी भेजी गई थी, मोटरसाइकिल को रिक्शे के ऊपर भी रखा गया था, रसोई गैस को भी, सिलेंडर को भी कंधे में लेके घूमे थे।
आज इतना आप बदलाव देख रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का योगदान है।
कहीं ना कहीं मार्केटिंग की कमी लग रही है मुझे फिर कि लोग हैं, लोगों तक योजना आपकी पहुंच नहीं पा रही।
पूरे भारतवर्ष की जितनी विधानसभाएं हैं वहां से आप नरेंद्र मोदी जी को चुनाव लड़ाइए। भाई क्षेत्रीय विधायक नाम की भी कोई चिड़िया होती है या नहीं होती है?
तो डीजल, पेट्रोल, ये महंगाई, बेरोजगारी, इन पे क्यों नहीं बात होती?
ऋषिकेश विधानसभा में मैं सोच रहा हूँ कि विकास जो भाजपा लोगों को दिखाती है वो खो कहाँ गया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, वो मिल क्यों नहीं रहा।
गंगा जी पे किया, वहाँ किया, यहाँ किया, महिलाओं के लिए क्या किया गया है?
वेदांता एक ऐसा शैक्षिक संस्थान।